Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class 11 English snapshots book का chapter 2 the address. इस चैप्टर की राइटर हैं, ऑथर हैं मार्गो मिंको। एंड गाइज ये जो चैप्टर है इस पे हमें वॉर टाइम के बारे में कुछ बताया जाएगा। देखो, जब वॉर होता है ना तो उस समय पे काफ़ी सारे लोगों को अपनी लाइफ, अपनी प्रॉपर्टी का उनका नुकसान होता है। काफ़ी जो बच्चे होते हैं उनके पेरेंट्स चले जाते हैं, ठीक है। लोगों को रातों रात अपने घर छोड़ के भी कई बार भागने पड़ते हैं अगर कोई सिचुएशन ख़राब हो जाती है। और सोचो उसका एक इंसान की लाइफ पे कैसा इफेक्ट पड़ता होगा। यही चीज़ आज आप इस चैप्टर से समझोगे। होने क्या वाला है इस चैप्टर में, हमारी ऑथर जो है ये उनकी लाइफ की ट्रू इवेंट पे बेस्ड है। वो एक डच थी, ठीक है। तो जिस समय पे वॉर हुआ था तो उस समय पे क्या हुआ कि उन्हें अपना घर जो है छोड़ के भागना पड़ा था। तो उनकी मदर जो है, उनके फादर जो है, उनकी जो पूरी फैमिली थी उस वॉर के अंदर उन्हें वो खो दिया था उन्होंने उनको। और जब वो अपना घर को लीव करके गए थे तो जाने से पहले उनकी मदर ने उनके जितने भी घर के एंटीक्स थे, जितनी भी इंपॉर्टेंट क्रॉकरी, सिल्वर के बर्तन थे उनके यहाँ पे, जितना भी महंगा महंगा सामान था, वो सारे के सारे गुड्स उन्होंने, एक्सपेंसिव आइटम्स जितनी भी थी उनके घर में, वो अपने किसी फ्रेंड को दे दी थी सो that वो अपने पास संभाल के रखे। और बाई चांस वॉर में अगर उनके घर का कोई भी इंसान ज़िंदा रहता है तो उनकी मदर ने उन्हें बोला था कि वो वहाँ से जाके वापस ले सकते हैं। तो अब ऐसा ही होता है, वॉर हो चुका था कंप्लीट, हमारी ऑथर की फैमिली में से कोई भी नहीं बचा था, सिर्फ और सिर्फ वो थी। और अब वो एक फ्लैट में रहा करती थी। तो एक दिन उनका मन करता है वैसे कि क्यों ना मैं वापस अपनी बिलोंगिंग्स लेकर आऊँ, क्योंकि थी तो वो उनकी फैमिली की ही ना। तो वो जाती हैं उन लेडी के घर पे, तभी चैप्टर का नाम है the address. वो उस एड्रेस पे जाती है अपनी बिलोंगिंग्स को वापस लेने। एंड अब हम देखते हैं कि वो लेडी उन्हें कैसे ट्रीट करती है। तो let us start the chapter. Chapter बहुत सिंपल है और साथ ही के साथ में हमारे को काफ़ी कुछ समझाता है वॉर टाइम सिचुएशंस के बारे में। तो जैसे ही ऑथर उस लेडी के घर पे पहुंचती हैं तो वो लेडी दरवाज़ा खोलती है, ठीक है। मेन तीन ही करेक्टर है हमारे इस चैप्टर के, एक ऑथर है, एक ऑथर की मदर है जो प्रेजेंट नहीं है, she is died, but उनके बारे में आप जानने को मिलेगा हमें। एक वो लेडी जिसको उन्होंने जो सारा अपना गुड्स दिए थे वो उनकी फ्रेंड थी कि अपने घर पे रख लो, और उस लेडी की बेटी, ठीक है। नाम है उस लेडी का मिसेस डॉर्लिंग, ठीक है। ओके, तो अब स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर को। तो जैसे ही चैप्टर शुरू होता है ऑथर कहती है do you still know me. तो बेसिकली वो उस आंटी के घर के दरवाजे पे चली गई है, ये आंटी है और ये हमारी ऑथर है, घर के बाहर खड़ी हुई है अभी। और वो उसे पूछती है अरे आप मुझे जानते हो अब भी। तो वो जो आंटी थी वो क्या कर रही थी, उन्होंने दरवाज़ा पूरा नहीं खोला था। वो दरवाजे को, जैसे अगर आप चाहो कि आपके घर के अंदर कोई ना आए तो आप थोड़ा सा दरवाज़ा ओपन करोगे ना, ये तो पूरा दरवाज़ा गेट खोल के खड़े हो जाओगे, नहीं ना, you will just open a little bit chink, थोड़ा सा खोलोगे। तो वैसे ही वो आंटी इतना सा दरवाज़ा खोल के देख रही, वो कहती है नहीं नहीं मैं नहीं जानती तुम्हारे को। तो वो कहती है मैं मिसेज एस की डॉटर हूँ। तो यहाँ पे मिसेज एस कौन होगी, मिसेज एस है हमारी ऑथर की मम्मी, ठीक है। तो वो कहती है मैं मिसेज एस की डॉटर हूँ। और उसने, वो कहती है कि उस आंटी ने ऐसा पक्के से दरवाजे को पकड़ रखा था कि ऐसे उसको कि इतना सा खोल रखा था कि मैं गलती से भी उनके घर के अंदर ना देख लूँ, ठीक है। तो फिर जब वो कहती है मैं मिसेज एस की डॉटर हूँ, तो वो आंटी कोई जवाब नहीं देती है, ऐसे साइलेंट होकर देखती रहती है और ऐसा मतलब रिएक्ट करती है कि वो उसको जानती ना हो, हमारी ऑथर को जानती ना हो। तो ऑथर कहती है मेरे को एक मिनट को लगा कि मैं भी यार मैं किसी गलत घर पर आ गई हूँ, मैंने इतने सालों पहले इन आंटी को देखा था अपने घर से कुछ चीज़ें ले जाते हुए, वो भी एक सडनली मे बी मैं गलत घर पे आ गई हूँ, मे बी मैंने कोई गलत घंटी बजा दी हो। तो जब वो उसे पहचानने का रिएक्ट ही नहीं कर रही होती, अब आप किसी को जानोगे तो कहोगे अरे हाँ हाँ मैं तुम्हें जान दूँ, नहीं, वो आंटी खड़ी हुई है दरवाजे पे, देखे जा रही है और ऐसा रिएक्ट कर रही है जैसे जानती ना हो। और वो बेचारी हमारी ऑथर क्या करे, तो वो सोचती है अपने मन में कि मैं गलत एड्रेस पे आ गई होंगी। तभी सडनली क्या होता है, वो वुमेन थोड़ी सी साइड होती है, तो हमारी जो ऑथर है उनको दिखाई दे जाता है स्वेटर जो उस लेडी ने पहना था, उस लेडी ने ग्रीन कलर का कार्डिगन पहना था जो ऑब्वियसली उनकी मदर का था। तो वो उसकी मदर का ही कार्डिगन पहन के खड़ी थी वो औरत, और वो औरत ने जो कार्डिगन अब पहन रखा था ग्रीन कलर का वो फेड हो गया था, उनकी मदर का तो नया सा था, वो उसने इतना पहन दिया था कि it was totally faded. और जो उसके ऊपर वुडन बटन्स लगे हुए थे, वुड के बने हुए बटन्स ब्राउनिश थे, वो भी फेड हो चुके थे। तो अब तो उन्हें पक्का यकीन हो गया ना कि हाँ भाई ये मेरी वही मम्मी की फ्रेंड का घर है, क्योंकि इन्होंने वही वाला कार्डिगन जो है वो पहन रखा है। तो अब वो औरत भी देख लेती है कि इसने कार्डिगन नोटिस कर लिया इस बच्ची ने, ऑब्वियसली ये समझ चुकी है कि मैं वही हूँ और मैं इसकी मदर की फ्रेंड हूँ। तो वो कहती है अच्छा अच्छा तुम वापस आ चुकी हो, अब तुम वापस आ गई हो, मुझे तो लगा था वॉर से कोई भी वापस नहीं आएगा, यानी कि वॉर में तुम सब की डेथ हो गई होगी और तुम में से कोई वापस नहीं आएगा। तो ऑथर बताती है नहीं नहीं सिर्फ मैं ही आई हूँ, मेरे अलावा कोई नहीं आया वॉर से वापस। और तब वो जो लेडी है वो डोर को खोल देती है। तो भाई वो कहती हैं कि उनका घर कैसा सा था, यहाँ आपको ध्यान रखना है कि वो जो आंटी का घर था उसमें से उनको काफ़ी अजीब सी स्मेल आती है, जैसे कोई सीलन टाइप की स्मेल आती है ना जिन घरों के अंदर, जैसे कि मॉइस्चर होता है, थोड़ी मोल्ड्स होते हैं जहाँ पे, तो अजीब सी स्मेल आती है किसी किसी के घर में, जैसे अगर सीलन हो तो। वो कह रही है वो औरत के घर में से अजीब सी स्मेल आ रही थी। और फिर वो आंटी मुझे कहती है सॉरी मैं तुम्हारी इस समय कोई मदद नहीं कर सकती हूँ। तो हमारी ऑथर कहती है मैं ना बहुत दूर से आई हूँ ट्रेन लेके, मुझे बस कुछ मिनट ही आपसे बात करनी है, मुझे बस आप मुझसे बात कर लीजिए। तो वो कहते हैं नहीं नहीं मेरे लिए अभी मेरे पास बिल्कुल भी समय नहीं है, मैं अभी तुम्हें नहीं देख सकती हूँ, अनदर टाइम बाद में मिलेंगे। और वो कह रही है उसने मेरे पीछे दरवाज़ा बंद कर दिया, और दरवाज़ा भी ऐसे हल्के से बंद करा कि अंदर किसी को सुनाई ना दे कि दरवाज़ा बंद हुआ है। फिर हमारी ऑथर क्या करती है, अब खड़ी थोड़ी रहती वहीं पे, तो वो वापस उतर के आती है और कहती है जैसे ही मैं उसके घर से बाहर निकली तो मुझे दिखा कि उनके जो घर की विंडो थी, खिड़की थी, वहाँ का पर्दा हिला और वहाँ से मुझे कोई देख रहा था। और फिर उस औरत के अंदर से आवाज़ आती है, वो घर में लोगों को बताती है जो भी उसके घर में होगा, कोई नहीं था, कोई नहीं था, कोई घर नहीं आया था, कोई नहीं आया था, ठीक है, इस तरीके से। अब ऑथर उस घर के से बाहर आ जाती है, यानी कि ऐसा होता है ना, घर होते हैं इनके पहले गार्डन सा होता है और फिर अंदर घर होता है। तो वो कह रही मैं बाहर आती हूँ, मैंने बाहर आके देखा कि उस पे नेम प्लेट पे एड्रेस लिखा हुआ था, जो घर की नेम प्लेट होती है, ब्लैक लेटर्स के अंदर लिखा हुआ था डॉर्लिंग। वो उन लोगों की कास्ट थी, वो मिसेस डॉर्लिंग हो गई समझ लो आप, वो जिनके पास अभी उनके मम्मी का सारे के सारे उनके घर के एक्सपेंसिव आइटम्स थी और जो उसने उसे कहा कि अभी मैं तुमसे बात भी नहीं करूँगी, वो डॉर्लिंग है, आंटी डॉर्लिंग। और कह रही हूँ कि वो ब्लैक लेटर्स पे डॉर्लिंग लिखा था, उस नेम प्लेट के ऊपर वाइट एनामल हो रखा था और नंबर था 46 ऊपर लिखा हुआ था, यानी कि एक जगह पे डॉर्लिंग्स लिखा हुआ था, एक जगह पे हाउस नंबर लिखा हुआ था 46। एंड ये जो एड्रेस था, ये पर्टिकुलर एड्रेस, ये एड्रेस ऑब्वियसली हमारी ऑथर को उनकी मदर ने ही बताया था। अब ऑथर अपने घर वापस जा रही होती है और जैसे ही वो घर वापस जा रही होती है तो उन्हें याद आ जाता है कि उनकी मदर ने उनको ये एड्रेस बताया था first half of the war में। तो जब वॉर चल रहा था और उसको आधा मतलब समझ लो काफ़ी साल हो चुके थे बीतते हुए, तब उनकी मदर ने उन्हें बताया था। और कैसे उन्हें पता चला था इस एड्रेस के बारे में, वो ये बताती कह रही है एक दिन क्या हुआ, मैं घर आई थी, शायद हॉस्टल से आई थी या कोई ट्रिप पे गई थी, मैं घर आई अपने। अब हम फ्लैशबैक में चले गए, ये बातें हमारी ऑथर सोच रही हैं। वो कह रही है एक दिन क्या हुआ, मैं अपने घर आई, या ट्रिप से आई थी या हॉस्टल से आई थी मुझे याद नहीं है, मैं घर आई तो मैंने घर में नोटिस करा कि कुछ आइटम्स मिसिंग है। जैसे उनके घर में बहुत सारी एंटीक आइटम्स है, कुछ प्लेट्स है उनके यहाँ पे, जैसे वो सुंदर सुंदर प्लेट होती है ना एंटीक सजाने वाली, 5-6 प्लेट का सेट होता है, वो दीवारों पे लोग सजाते हैं, खाना नहीं खाते, दीवारों पर सजाते हैं, वो हो गई। उनके यहाँ कुछ चांदी के बर्तन थे, कुछ कैंडल स्टिक्स थी, अलग अलग चीज़ों की जो है उनको लगता है कि कुछ गायब है मेरे घर से, पहले जैसा नहीं है। तो वो कह रही मैंने जब मम्मी को पूछा मिसिंग स्टफ के बारे में तो मेरी मम्मी मेरी तारीफ़ कर दी कि वाह तुम तो बड़ी डिटेक्टिव हो, तुम्हें सब समझ में आ गया है। और वो बताती हैं कि मैंने ना वो सारा का सारा स्टफ़ मिसेस डॉर्लिंग को दे दिया है। और वो कह रही आज से पहले मैंने उनकी किसी फ्रेंड मिसेस डॉर्लिंग के बारे में सुना भी नहीं था, पता नहीं वो कब उनकी फ्रेंड बन गई, कब से वो उनके दोबारा से कॉन्टैक्ट में आ गई, I don't know. तो उनकी मदर उन्हें बताती है कि ये जितना भी स्टफ़ हमारे घर से गायब हो रहा है ये मिसेस डॉर्लिंग अपने साथ लेके ही चली गई हैं, और मिसेस डॉर्लिंग तो बहुत अच्छी हैं, मैंने नहीं उन्हें कहा था कि आप मेरे घर से ये प्लेट ले जाओ, सिल्वरवेयर ले जाओ, नहीं नहीं नहीं, उन्होंने मुझे खुद ही सजेस्ट करा कि अगर वॉर हुआ और हमें रातों रात घर छोड़ के भागना पड़ा यहाँ से अपनी जान बचा के, तो ये सब चीज़ें तो चोरी हो जाएंगी, कोई कोई और ले जाएगा। तो उन्होंने ही मुझे कहा कि ये मैं उनको दे दूँ, वो अपने घर पर रख लेंगी। तो आप सोचो कि ये जो मिसेस एस है ना, बेसिकली हमारे ऑथर की मम्मी, वो बहुत सीधी लेडी है। ये आ गई डॉर्लिंग इनके यहाँ पे, इनको पागल बना दिया कि भाई आप अपने सारे गुड स्टफ जो है वो मुझे दे दो, कहीं वॉर में ये चोरी वगैरह ना हो जाए, ठीक है। तो वो कह रही कि मैंने फिर उनको सब कुछ जो है दे दिया है, एक बारी में वो सारी क्रॉकरी ले गई। अब आप यहाँ पे लाइंस पढ़ो कि जो मिसेस एस है, ऑथर की मदर जो है वो काफ़ी गलेबल है, यानी कि बहुत सीधी औरत है। वो कहती है अरे पता है तुम्हें उन्हें इतनी दिक्कत होती है ये फ्लावर वास लेके जाने में, ये प्लेट ले जाने में, एक बार तो क्रॉकरी जब वो भर के ले जा रही थी सूटकेस के अंदर, उनके बैक में भी चोट लग गई थी। मुझे तो शर्म आती है उनसे, मैं तो कभी कह भी नहीं सकती थी उन्हें कि आप ये सब ले जाओ। उन्होंने खुद ही मुझे कहा कि मैं ये सब लेके चली जाती हूँ अपने घर में, ठीक है। तो ऑथर पूछती है कि आपने उनसे पूछा है कि क्या वो ये सब अपने पास रख लेंगी क्या? बेसिकली ऑथर पूछना चाह रही है कि क्या तुमने उन्हें बोल दिया है ना कि हम ये सब वापस ले लेंगे बाद में। तो उनकी मदर कहती है नहीं, मैंने इस बात पे डिस्कशन नहीं करा, वो तो ऑब्वियस है, ऐसे बोलूँगी उनको शर्मिंदा करूँ मैं ये बोल के कि कल को हम आगे वापस ले लेंगे, वो तो ऑब्वियस है, वो मेरी हेल्प करने के लिए ही ले जा रही हैं।
इतनी बात यहाँ पे हो गई। बट उनकी मदर को यहाँ तक समझ में आ गया था कि ऑथर उनके इस डिसीजन से हैप्पी नहीं है कि वो घर के बिलोंगिंग्स किसी और को दे रहे हैं। अब क्या हुआ, ऑथर वापस आ जाती है अपने नॉर्मल टाइम में। अभी तो ये फ्लैशबैक में अपने दिमाग में ये सब बातें सोच रही थी। वो ट्रेन स्टेशन पे पहुंच जाती हैं और जिस तरह वो रास्ते में चल के जा रही थी, जैसे वो वहाँ 46 वाले घर से जब पूरा स्टेशन तक गई तो वो सड़कें देख रही थी, वो आसपास की बिल्डिंग देख रही थी और वो वापस से उस समय में आ गई थी, उस जगह पे आ गई थी जिसको लीव करके वो गई थी। उन्हें काफ़ी अजीब लग रहा होता है क्योंकि गाइज़ वो बचपन में वहीं रहती थी उसी नेबरहुड के अंदर, और वो वॉर के समय पे वहाँ से भाग गए थे। जब वो नेबरहुड में रहती थी बचपन में तो उनकी फैमिली उनके साथ थी, उनके पेरेंट्स, उनकी सिस्टर्स, उनके सिबलिंग्स जो हो गए, और अब उनके साथ में कोई भी नहीं था, वो अकेली बची थी। तो जब भी वो उस जगह से निकल के जा रही थी ना तो उन्हें बहुत सारी मेमोरीज आती हैं, कहीं ना कहीं उन्हें बहुत दुखी फील होता है कि वो अब अकेली थी, ठीक है। तो मार्कोनी स्ट्रीट से अब वो बाहर आती है, ठीक है। अब वो जैसे स्टेशन पहुंच जाती हैं तो वो कहती है स्टेशन पे मुझे फिर से मेरे मन में दिखाई दी मिसेस डॉर्लिंग, यानी कि फिर से वो फ्लैशबैक में अपने मन में सोच, जैसे कि अगर आपके साथ में कोई इंसिडेंट हो रहा हो ना किसी इंसान को लेकर, तो आप उस इंसान के बारे में सोचते हो, अच्छा हाँ उस दिन ऐसे हुआ था। वैसे ही अब हमारी ऑथर को फिर से दिमाग में आती है मिसेस डॉर्लिंग। वो कहती है सुबह सुबह की बात थी, मैं लेट उठी थी, मैं स्टेयर से नीचे आती हूँ अपने घर पे, तो मैंने देखा हमारे मेन गेट पे एक आंटी जो है कुछ ब्राउन कलर का कोट पहना उन्होंने और ब्राउन कलर के सूटकेस में काफ़ी कुछ भर के लेके जा रही थी, ठीक है। और उन्हें वो चीज़ें उठाने में काफ़ी प्रॉब्लम हो रही थी क्योंकि वो काफ़ी ना लोडेड हो चुका था, it was very heavy, तो लगेज वो लेकर जा रही थी। तो कह रही मैंने अपनी मम्मी से पूछा ये बहुत दूर रहती हैं क्या, मतलब ये कैसे जाएंगी? तो उनकी मदर उन्हें बताती है कि ये मार्कोनी स्ट्रीट पे रहती हैं और ये अभी मार्कोनी रोड पे ही गई थी अपनी उनसे मिलने, ठीक है, डॉर्लिंग आंटी से। तो वो कह रही है कि मम्मी ने मुझे उस दिन बताया कि ये मार्कोनी स्ट्रीट पे रहती हैं और जो है इनके घर का नंबर 46 है, रिमेंबर that. और उनकी मदर का रिमेंबर that बोलने का मतलब ये था कि भाई अगर वॉर ख़त्म हो गया और मैं ना रही तो तुम जाके ये सब चीज़ें वापस ले आना। उनकी मदर का कहने का मतलब यही था। तो ऑथर कहती है जब वॉर एंड भी हो गया तब भी, मतलब कि सोचो कि वॉर के एंड होती है ऐसे ये नहीं चली गई मार्कोनी रोड पर डॉर्लिंग आंटी क्या भाई मेरे बिलोंगिंग्स वापस करो, नहीं। कह रही मैंने बहुत वेट करा, मैं कभी मेरी हिम्मत ही नहीं हुई कि मैं जाऊंगी और वो चीज़ें वापस लेकर आऊँगी, उनके साथ मेरी इतनी मेमोरीज़ जुड़ी हैं। मैंने कहा वो चीज़ें बॉक्स में बंद होके वहाँ पड़ी होंगी, रखी रहें, जिस दिन मैं प्रिपेयर होंगी ना उस दिन मैं उन्हें मांगने जाऊँगी, अभी मैं नहीं जाने वाली हूँ। वो कह रही फिर समय बीतता गया बीतता गया, वो टाइम ख़त्म हो गया, सब कुछ नॉर्मल होने लग गया, ठीक है, लोगों को नींद आनी शुरू हो गई। वो कहती है यानी कि अब लोगों के मन से वॉर की टेंशन एंड हो गई, उन्होंने भी एक अपार्टमेंट अब रेंट कर लिया था। तो कह रही एक दिन ऐसे ही मेरे मन में आया क्यों ना आप मैं सारी बिलोंगिंग्स, अपनी बिलोंगिंग्स मतलब वो जितना भी स्टफ़ उनका था उनके फैमिली का, वो सोचती है एक दिन मैंने कहा चलो अब मेरे में हिम्मत आ गई है, मैं वापस जाऊंगी। वो उनका पास्ट था ना, उनके घर की सारी चीज़ें, अब घर का कोई नहीं था उनके साथ। तो कह रही मैंने कहा अब मैं वापस लेकर आऊँगी। और आपको पता ही है कि कैसा होता है। तो वो सोचती हैं कि क्यों ना मैं एक बार और दोबारा जाती हूँ डॉर्लिंग के पास और उससे बात करती हूँ। तो सेकेंड विजिट अब उनकी स्टार्ट होती है। तो अब वो दोबारा से, अभी वो गई नहीं घर अपने, वो दोबारा जाती हैं डॉर्लिंग के यहाँ।
और अब जब वो डॉर्लिंग के डोर को जो है नॉक करती है तो उनकी बेटी आती है। तो वो कहती है उससे, डॉर्लिंग की बेटी से, कि तुम्हारी मदर कहाँ है मिसेस डॉर्लिंग? तो वो कहती है she is going to run an errand, यानी कि वो किसी काम करने गई हैं, बाहर गई हैं घर से किसी काम पे। तो वो जो है वो कहती है अरे मुझे तो तुम्हारी मम्मी से मिलना था। तो उनकी बेटी जो है वो कहती है आप वेट कर लो मेरी मम्मी का अंदर बैठ के, कोई दिक्कत नहीं है। तो लड़की ने एंट्री दे दी, डॉर्लिंग की बेटी ने एंट्री दे दी हमारी ऑथर को घर के अंदर। तो वो कह रही वो दरवाज़ा खोला उसने, वैसी वो स्मेल आ रही थी उनके घर में, और एक लंबा सा पैसेज था, यानी कि एक गलियारा था, ठीक है। तो कह रही मैं उसमें चल के जा रही थी तो मेरे को एक हनुका दिखा, ठीक है। हनुका क्या होता है, इस तरीके की कैंडल स्टिक होल्डर होता है। वो कह रही वो मिरर के बराबर में लगा हुआ था, बट बेसिकली वो हनुका इन लोगों का ही था, यानी कि हमारी ऑथर की फैमिली का ही हनुका था। It's very precious आप कह सकते हो, ये ब्यूटीफुल होता है बहुत ज़्यादा, एंड एक एंटिक ही मान सकते हो आप इसको, it's very precious, ठीक है। तो वो कह रही मैंने देखा इसको, मुझे याद आ गया अरे ये भी हमारा ही है। और वो बचपन का अपना बताया, कह रही हम इसको यूज़ नहीं करते थे कैंडल्स लगाने के लिए, क्योंकि जो है हम एक सिंगल कैंडल होल्डर ही पसंद करते थे, तो ये भी उनका था। फिर वो कह रही वो जो डॉर्लिंग की बेटी थी मुझे अपने ड्राइंग रूम में लेके, dining room whatever you can say, जब वो लिविंग रूम में मुझे लेकर गई तो कह रही मैं हैरान हो गई वहाँ एंटर करते ही। मुझे ऐसा लग रहा था मैं ऐसी जगह पे आई हूँ जहाँ मुझे सब कुछ पता है क्या होगा क्या नहीं होगा, और नहीं भी। बेसिकली जैसी वो लिविंग रूम में उन्होंने एंटर करा ना गाइस, एक एक चीज़ उनकी मदर की थी, एक एक चीज़ उनके घर की बिलोंगिंग्स उस लिविंग रूम में सज रखी थी। और कहनी मुझे बहुत बुरा लगा, इतनी अजीब सी जगह पे स्मेल इतनी आ रही थी उनके घर में, और साथ ही के साथ में इतने टेस्टलेस मैनर में उन एंटीक्स को डॉर्लिंग आंटी ने सजा रखा था। बेसिकली वो डॉर्लिंग आंटी उन चीज़ों को यूज़ कर रही थी। उनको क्या लगा था हमारी ऑथर को कि डब्बे में पैक होके जो है बॉक्सेस के अंदर, कार्टून्स के अंदर उनका सारा स्टफ़ जो है स्टोर करके डॉर्लिंग आंटी ने रखा होगा, बट नहीं, डॉर्लिंग आंटी ऑब्वियसली लालची थी, वो सब कुछ ज़बरदस्ती उनसे ऐसे ही लेके गई थी क्योंकि उन्हें वो सब जो है यूज़ करना था। तो वो अपने घर में सब स्टफ़ को यूज़ करी थी, तभी उन्होंने ऑथर को भगा भी दिया था पहली बारी कि मेरे पर टाइम नहीं है बात करने का, ठीक है। तो वो कह रही मुझे अजीब लग रहा था, तो उनकी बेटी मुझे कहती है अरे आप बैठ जाओ, मेरी मम्मी जल्दी आ जाएंगी। वो कह रही मैं बैठती हूँ, और मैंने टेबल के ऊपर टेबल का क्लॉथ देखा, वो भी हमारा था, और तो उसे देख के उन्हें अपनी मदर की याद आती है और उन्हें याद आता है कि वो जो टेबल क्लॉथ है वो एक साइड में जगह से जला हुआ है, क्योंकि उनके ही घर का था तो उन्हें पता था जला हुआ है वो। तो वो ढूंढ रही होती है वो जला हुआ कहाँ से है। इतने में ही डॉर्लिंग की बेटी, एक्चुअली वो डॉर्लिंग की बेटी तो अच्छी है, और वो अच्छी इसलिए क्योंकि उसे पता नहीं है कि ये कौन आई है, ये हमारा स्टफ वापस ले जाने आई है, मे बी उसे पता होता तो वो भी एंट्री ना देती। तो वो कहती है आप चाय पियोगे, तो वो उसको चाय ऑफर करती है हमारी ऑथर को। तो वो कहती है चाय के लिए जो वो चाय की केतली निकालती है वो भी मुझे पता था, वो भी हमारी थी, वाइट कलर का पॉट है, उस पर ऐसे गोल्ड की जो उसके किनारे हैं गोल्ड के बने हुए हैं, उसने चाय पलटी उसमें से, तो वो भी उन्हें याद आ गया कि वो भी उनकी ही थी। अब मीन वाइल जो है फिर वो चम्मच निकालती है एक सुंदर से बॉक्स में से, जो है चीनी को मिक्स करने के लिए। तो वो बॉक्स भी उन लोगों का ही था गई, सुंदर सा बॉक्स था, एंटीक सा। और जैसे ही वो देखती है उस बॉक्स को तो वो उसको बोलती है डॉर्लिंग की बेटी को, वाओ ये बॉक्स बहुत सुंदर है।
तो वो उसको
तो डॉर्लिंग की बेटी उन्हें टी देती है और कहती है हाँ हाँ मेरी मम्मी कहती है कि ये जो बॉक्स है ना ये एंटीक है, इनफैक्ट हमारे पास तो बहुत सारे एंटीक आइटम्स हैं, आप घर के में देख सकते हो पूरा। तो वो कह रही है मुझे ना ज़रूरत भी नहीं पड़ी, मतलब कि डॉर्लिंग की बेटी टशन मार रही थी कि हमारे पे तो बहुत सारे एंटीक है, और कह रही मुझे कोई ज़रूरत नहीं थी देखने की कि कौन से एंटीक्स के बारे में वो बता रही है, मुझे पता था उनके घर में ये लिविंग रूम के चारों तरफ what ever was there वो उन्हीं का था और उनमें से क्या क्या एंटीक था। फिर वो जो है ढूंढ रही थी ना बार बार वो टेबल क्लॉथ के ऊपर जो वो था ना बर्न्ट मार्क, वो उसको ढूंढ रही थी। इतने में वो बोलती है डॉर्लिंग की बेटी, वो देखो वो जो प्लेट्स है ना एंटीक प्लेट्स है। तो हमारे ऑथर को पता होता है कौन से एंटीक आइटम्स की वो बात कर रही होती है डॉर्लिंग की बेटी। फिर हमारी ऑथर देखती है वो प्लेट्स को जो वहाँ पे लगी होती है एंटीक प्लेट्स सजावट वाली, तो देख के उन्हें याद आता है कि उनमें से एक प्लेट पे एप्पल बना हुआ था और उनका बचपन में उन्हें वो बहुत ज़्यादा पसंद थी। तो जब वो वहाँ देख रही होती है तो डॉर्लिंग की बेटी बताती है कि ये जो एंटीक प्लेट है, हाँ मुझे भी बहुत अच्छी लगती थी ये, एक बार तो मैंने इनमें खाना भी खाया था, मेरा बहुत मन था, बट खा के ऐसा कुछ डिफरेंट टेस्ट नहीं हुआ, सेम लग रहा था। तो गाइस वो एंटीक प्लेट सजावट की होती है, वो खाना खाने के लिए नहीं होती है, बट इन लोगों ने उसमें खाना भी खाया था, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हो दैट ये किस टाइप के लोग हैं, ठीक है। तो उनको वो बर्न्ट मार्क मिलता है। अब देखो जब उनको वो बर्न्ट मार्क मिलता है तो डॉर्लिंग की बेटी नोटिस कर लेती है कि वो कैसे उनके घर के स्टफ़ को ऐसे देख रही हैं। तो ऑथर ऐसे कवर अप करने के लिए कहती हैं हाँ आपके घर तो इतना सुंदर है, इतनी सुंदर सुंदर चीज़ें आपके यहाँ पे, अब आपको ये बर्न्ट मार्क दिखाई भी नहीं दिया होगा, we don't care much, जब हम चीज़ों से यूज़ टू हो जाते हैं, ऐसे करके उनकी बात को वो टाल देती है, ठीक है। फिर एकदम से ऑथर वहाँ उसके घर में बैठे बैठे डॉर्लिंग के उन्हें एकदम से मेमोरी में वापस चली जाती है। उन्हें याद आता है एक बार बचपन में क्या हुआ था, वो उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, घर पे थी वो, तो उनकी मदर उन्हें कहती है बेटा आज आप मेरी हेल्प करोगे सिल्वर वेयर को पॉलिश करने में, यानी कि चांदी की चीज़ों को पॉलिश करने में। तो वो कह रही तब मुझे पता नहीं था कौन सी चांदी की चीज़ों की वो बात कर रही हैं। फिर वो चम्मच और कांटे और स्पून वगैरह फॉक वगैरह वो लेकर आती हैं। तो उस दिन मुझे पता चला कि हमारे घर में जो कटलरी है जो उसमें हम खाना खाते हैं जिससे हम, वो सब सिल्वर के और हमने उसे पॉलिश करा था। तो बेसिकली उनके यहाँ चांदी की चमचे और फॉक वगैरह भी थे, ठीक है। तो अभी हमारे ऑथर तो ये सब सोच ही रही थी, इतने में डॉर्लिंग की बेटी पता है क्या कहती है, आपको पता नहीं हम खाना किससे खाते हैं। बेसिकली शायद डॉर्लिंग की बेटी को शर्म आ गई हो वो बर्न्ड क्लॉथ देख के, टेबल क्लॉथ, तो वो अब उसको लगा कि मैं चलो टशन मारती हूँ उनके सामने। तो वो कहती है आपको पता नहीं हम किस चीज़ में खाना खाते हैं, वेट अ सेकेंड मैं आपको दिखाती हूँ। डॉर्लिंग की बेटी ऐसे मुड़ती है, कबर्ड के पास जाती है कि वो ड्रॉर ओपन करेगी, और हमारी ऑथर समझ चुकी होती हैं कि वो ऑब्वियसली वो चांदी के चम्मच वगैरह उसे दिखाने वाली है टशन मारने के लिए कि हम इन सब चीज़ों को यूज़ करते हैं। इतने में हमारे ऑथर को बहुत अजीब सा फील होता है। She stood up, वो वहाँ उस चेयर से खड़ी होती हैं और वो कहती है अरे मेरी ट्रेन का टाइम हो रहा है, मैं जा रही हूँ। उनका मन करता है कि उन्हें एक मिनट भी उस ड्राइंग रूम में नहीं रहना है। वो भागती हैं बाहर की तरफ। तो वो डॉर्लिंग की बेटी कहती है अरे आपको तो मेरी मम्मी से मिलना था, वो आने वाली होंगी। वो कहती है अनदर, मतलब कुछ जवाब नहीं देती हूँ उसको कि मैं ठीक है मैं फिर आ जाऊँगी एंड ऑल that. और वो भागती हुई घर से बाहर जा रही होती है। वो कहती है मैं अपना रास्ता अपने आप ढूंढ लूँगी घर से बाहर जाने का, और उनके घर से बाहर आ जाती हैं, ठीक है। तो वो भागती हुई बाहर आ जाती है। जैसे ही वो बाहर आ जाती हैं वो सड़क के किनारे पे पहुंच जाती हैं। वो फिर से मुड़ के उस घर को देखती हैं, नेम प्लेट को देखती है, डॉर्लिंग 46 नंबर देखती हैं और उनको अब ऐसा लगता है कि मैं कभी भी इस जगह पे वापस नहीं जाऊंगी, क्योंकि अब वो क्यों बहुत परेशान हो गई और वापस जाने को मना क्यों कर रही है, खुद गई थी वो, क्योंकि गए जब उन्होंने वहाँ पे अपनी बिलोंगिंग्स को, अपने बचपन की चीज़ों को जिनसे उनकी यादें जुड़ी हैं, डॉर्लिंग के घर में देखा तो उसकी अहमियत ख़त्म हो गई, ठीक है। उन्हें लग रहा था कि वो उन चीज़ों को देखेंगी तो उन्हें अपनी मदर, अपनी फैमिली सबकी याद आएगी, she will feel good. अब उन्हें बहुत अजीब सा लगा एक अनफेमिलियर वे में अपने ऑब्जेक्ट्स को देख के, और उन्होंने कहा उनकी वैल्यू ख़त्म हो चुकी थी अब उन चीज़ों की। तो वो डिसाइड करती है कि वो डॉर्लिंग से वो सब चीज़ें वापस नहीं लेंगी एंड इनफैक्ट वो कभी भी उस एड्रेस पर वापस नहीं जाएंगी और वो उस एड्रेस को ही अपने दिमाग में से भूल जाएंगी। वो कहती है, और फिर वो अपने आप को ना ऐसे सहानुभूति देने के लिए हम कह सकते हैं, वो ये भी कहती हैं कि मैंने करना भी क्या था ये प्लेटों का और ये कप का और ये सिल्वरवेयर का, मेरा तो इतना छोटा सा फ्लैट है, उसमें तो विंडो के ऊपर कर्टेन भी नहीं है, काले रंग के पेपर मैंने लगा रखे हैं, एक ड्रॉर है मेरे पास, ये चीज़ें मैं रखूँगी भी कहाँ अपने घर में, तो it's better कि मैं भूल जाऊँ इन सब चीज़ों के बारे में और स्पेशली इस घर के एड्रेस के बारे में। बहुत आसान है मेरे लिए इस घर का एड्रेस भूलना, वैसे भी मैंने अपनी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें भुलाई हैं। और कौन सी चीज़ें भुलाई हैं उन्होंने अपनी लाइफ में, वो यहाँ में हिंट करी अपनी फैमिली को, उस सारे दुख को और दर्द को जो उन्होंने सहा होगा जब उनकी फैमिली नहीं रही ड्यूरिंग the war time और वो अब थी, ठीक है। तो वो कहते हैं एड्रेस भूलना तो, और ये चीज़ों से, ये तो मटीरियलिस्टिक चीज़ें हैं, ये क्या है अगर मैंने भुला दूँ उनको, जो रियल चीज़ जो उन्होंने खोई थी वो थी उनकी फैमिली। विद this ये चैप्टर कंप्लीट। तो बेसिक क्या थी समरी इस चैप्टर की, एक लड़की गई अपनी मदर की सभी बिलोंगिंग्स वापस मांगने उन लोगों के पास जिन्होंने रखवाई थी, वो आंटी पहले भगा देती हैं, फिर वो दोबारा जाती है तो आंटी की बेटी होती है, वो घर के अंदर बुला लेती है, और जब वो अपनी सारी आइटम्स को वहाँ पे देखती है कि वो उन्हें यूज़ कर रही है तो उन्हें लगता है उनकी वैल्यू अब नहीं रही और वो भाग के वापस आ जाती है और वो डिसाइड करती है वो वापस कभी नहीं जाएंगी, she don't want them any more, because वो उनके लिए एक मेमोरी की तरह, ऐसा नहीं था कि उन्हें वो सिल्वर के चमचे बेचनी थी and something like that, she wanted money, no, she was going for the memories कि वो मेरी चीज़ें हैं, ठीक है। जैसे हमारे बचपन की कोई चीज़ें होती है, जैसे कोई पेंसिल बॉक्स हो गया, वो बहुत प्यारा होता है ना, हमें संभाल के रखा होता है हमने किंडरगार्टन का, फर्स्ट का, सेकंड का, कि ये हमारा है, ठीक है। तो वैसे ही हमारी ऑथर को वो चीज़ें चाहिए थी, पर जब उन्होंने डॉर्लिंग के घर में देखी, she was not interested any more. यहाँ पे आपका चैप्टर कंप्लीट। अब यहाँ पे कैरेक्टर स्केचेस आएंगे डॉर्लिंग जैसे लोगों के जो कनिंग होते हैं, शैतान होते हैं, चालू होते हैं दिमाग से, ठीक है। ऑथर की मदर जैसे सीधे लोगों के ऊपर, ऑथर जैसे लोगों के ऊपर जिन्होंने इतना अच्छा, उन्होंने सही करा गाइस, वो वापस चीज़ें लेने नहीं गई, ठीक है, because अगर वो दोबारा ऐसे जाती उनके लिए उनका मेंटली अच्छा नहीं होता, ठीक है। तो उनके कैरेक्टर के ऊपर ये सब कैरेक्टर स्केचेस जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और बाकी क्वेश्चन अगर उसको आपको देखना है तो एक तो नोट्स अगर आपको चाहिए होंगे तो आप मेरे Instagram ID से चेक कर सकते हो, स्क्रीन पे आपको दिख जाएगी Instagram ID, वहाँ पे इसने ही हर चैप्टर के notes, important question, character sketches given है। और अगर वीडियो देखनी है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तो वो पिन कॉमेंट में गिवन है, you can go and watch it. मैं चलती हूँ, bye, take care and best of.